नमस्कार साथियों, मेरा नाम है ऋषभ राजपूत और आप मेरे साथ देख रहे हैं khabarhaat और आपका इस समय की बुलेटिन में स्वागत है। तो चलिए आज के कुछ मेजर updates के ऊपर जल्दी से नजर डाली जाए। पहला अपडेट आ रहा है सदन सत्र को लेकर। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने सोमवार को राष्ट्रपति के अभिभाषण पर संसद के धन्यवाद प्रस्ताव पर जवाब दिया। संसद में अपने संबोधन में PM मोदी ने दावा किया कि 2024 के लोकसभा चुनाव में एनडीए 400 सीटों पर जीत दर्ज करेगा। वैसे तो प्रधानमंत्री मोदी ने काफी टॉपिक्स को लेकर कांग्रेस को लताड़ा, पर एक जवाब ऐसा आ गया जिसने प्रधानमंत्री मोदी को अनकंफर्टेबल कर दिया। जैसे ही प्रधानमंत्री मोदी ने परिवारवाद के ऊपर बोलना शुरू किया, वैसे ही गौरव गोगोई ने प्रधानमंत्री को उल्टा निशाना साध दिया। गोगोई ने कहा कि मोदी जी को हमारा परिवारवाद तो दिखता है, पर अपनी ही पार्टी में राजनाथ सिंह के पुत्र, अमित शाह के पुत्र और उनके जो एलाइज है एनडीए में, उनके जो परिवारवादी नेता है, उनके ऊपर ये कुछ नहीं बोलते। गौरव गोगोई के इस बयान ने नरेंद्र मोदी जी को काफी अनकंफर्टेबल कर दिया। ऊपर से मल्लिकार्जुन खड़गे ने भी प्रधानमंत्री मोदी के ऊपर निशाना साधा। उन्होंने कहा कि पीएम को कांग्रेस का नाम लिए बगैर नींद नहीं आती। कांग्रेस और गांधी परिवार के लिए तंज को लेकर खड़गे ने कहा कि वह परिवार के बारे में बात करते हैं, परंतु वो ये नहीं बताना चाहते कि कांग्रेस के नेताओं ने इस देश के लिए जान भी दी है। क्या पीएम की पार्टी के किसी नेता ने देश के लिए जान दी है? कांग्रेस महासचिव जयराम रमेश ने कहा कि प्रधानमंत्री के बयान से फिर साफ हो गया है कि वह दलित, आदिवासी और पिछड़ों को झांसा दे रहे हैं। वह प्रधानमंत्री को बताना चाहते हैं कि सिर्फ भाषण से उनका भला होने नहीं वाला है। बिना जातिगत गणना के उन्हें उनके अधिकार नहीं मिल सकते। पीएम हिम्मत दिखाएं और इनकी गिनती कराएं, आखिर किस बात का डर है? अगला अपडेट आ रहा है jharkhand को लेकर। hemant soren की गिरफ्तारी के बाद से ही jharkhand में सियासी बवाल जारी है। इस बीच सामना के संपादकीय में कहा गया है कि आज के राजनीतिक माहौल में हर कोई नीतीश कुमार, अजीत पवार या एकनाथ शिंदे नहीं होते, कुछ स्वाभिमानी hemant soren भी होते हैं। प्रधानमंत्री मोदी और गृह मंत्री अमित शाह को इसका एहसास हो गया होगा। भाजपा को उम्मीद थी कि सोरेन की पार्टी के विधायकों में फूट पड़ जाएगी, ed के दबाव में विधायकों के दल बदलेंगे और भाजपा के मंसूबे पूरे होंगे, लेकिन ऐसा कुछ नहीं हुआ और hemant soren के उत्तराधिकारी चंपई सोरेन ने विधानसभा में विश्वास मत जीत लिया है। सोरेन ने यह भी कहा कि भाजपा अगर उनके ऊपर लगे हुए गुनाहों को प्रूव कर लेती है तो वह राजनीति तो क्या jharkhand छोड़कर चले जाएंगे। उन्होंने यह भी कहा कि अगर दलितों और आदिवासियों के साथ ऐसा ही होता रहा तो उन्हें भीमराव अंबेडकर की तरह महात्मा बुद्ध के रास्ते पर चलना पड़ेगा। अगली न्यूज आ रही है kejriwal और ed को लेकर। दिल्ली के सीएम अरविंद kejriwal के पर्सनल सेक्रेटरी विभव कुमार और आप सांसद एनडी गुप्ता के घर पर मंगलवार 6 फरवरी को ed की रेड हुई है। दिल्ली में आप नेताओं और उनसे जुड़े लोग के करीब 10 ठिकानों पर जांच एजेंसी तलाशी ले रही है। बताया जा रहा है कि ed की कार्यवाही मनी लॉन्ड्रिंग से जुड़े हुए एक मामले में हो रही है। ed की रेड के बीच दिल्ली की मंत्री atishi ने प्रेस कॉन्फ्रेंस की। उन्होंने कहा, भाजपा हमें दबाना चाहती है, लेकिन हम डरेंगे नहीं। घोटाला हमने नहीं किया, असल में ed की जांच में ही घोटाला है।
ed ने गवाहों के बयान में फर्जीवाड़ा किया है। atishi ने दावा किया है कि शराब घोटाले में ed ने इन्वेस्टिगेशन के बाद सारे ऑडियो फुटेज डिलीट कर दिए हैं। जिनसे भी बयान लिए गए, उन्होंने कहा कि उन्होंने ये बयान दबाव में दिए हैं। atishi ने पूछा कि ed ऑडियो डिलीट करके किसे बचाना चाहती है? आपने देश कोर्ट के सामने जितने सवाल किए हैं उनमें से कितने ऑडियो आपके पास मौजूद है? अगला अपडेट आ रहा है तेलंगाना के सीएम रेवंत रेड्डी को लेकर। तेलंगाना के मुख्यमंत्री और राज्य Congress प्रेसिडेंट रेवंत रेड्डी ने सोमवार को सोनिया गांधी से अपील की कि वे तेलंगाना से लोकसभा चुनाव लड़ें। रेड्डी ने कहा कि तेलंगाना के लोग सोनिया गांधी को मां के रूप में देखते हैं, जिसने तेलंगाना को एक अलग राज्य का दर्जा दिलाया। हालांकि अभी तक सोनिया गांधी ने इसका फैसला नहीं किया। उन्होंने ऐड किया कि सही समय आने पर इसका फैसला किया जाएगा। रेवंत रेड्डी दिल्ली में सोनिया गांधी से मिले, जहां उन्होंने बताया कि तेलंगाना Congress ने इस रिक्वेस्ट को लेकर एक रेजोल्यूशन भी पास किया है। रेवंत रेड्डी के साथ राज्य के डिप्टी सीएम मल्लू भट्टी विक्रमादित्य और state revenue minister Ponguleti Srinivasa Reddy भी थे। अगला अपडेट राहुल गांधी की nyay yatra को लेकर। 14 जनवरी को पूर्वोत्तर भारत से शुरू हुई यात्रा के दौरान राहुल गांधी समेत कई Congress नेता अलग अलग राज्यों में लोगों से मिल रहे हैं। jharkhand की यात्रा समाप्त करने के बाद अब Congress ओडिशा का रुख करेगी। मंगलवार को राहुल ओडिशा में सुंदरगढ़ जिले में प्रवेश करेंगे। ओडिशा Congress के नेता राहुल गांधी का सुंदरगढ़ जिले के औद्योगिक शहर बीरमित्रपुर में स्वागत करेंगे। इस शहर में Congress के बैनर, कटआउट और होर्डिंग्स अच्छी खासी तादाद में देखे गए हैं। ओडिशा के दो पश्चिमी जिलों सुंदरगढ़ और झारसुगुड़ा में लगभग 200 किलोमीटर की यात्रा की योजना है। इसी अपडेट के साथ अभी का ये बुलेटिन यहीं पर समाप्त होता है। अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा तो इस वीडियो को लाइक, चैनल को सब्सक्राइब और हमें कमेंट सेक्शन में जरूर बताइएगा कि आपको हमारी पत्रकारिता कैसी लगी। बने रहिए khabarhaat के साथ ताकि हम आपको इसी तरह से अपडेटेड रख सकें, क्योंकि बात अगर समझनी है तो पूरी सुननी पड़ेगी। धन्यवाद।